गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग column के सरिये का Lapping कैसे करते हैं और किस जोन में करते हैं, कितना Lap length दिया जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए, column में हम लोग 36 mm डायमीटर तक के bar का Lapping करते हैं और 36 mm डायमीटर से ऊपर का जितना भी bar है उसको वेल्डिंग किया जाता है। अगर साइट पर किसी भी कारण से वेल्डिंग प्रैक्टिकेबल नहीं है तो उस कंडीशन में IS code जो है Lapping परमिट करता है, लेकिन उसके लिए एक्स्ट्रा स्पायरल bar आपको Lapping पोर्शन में प्रोवाइड करना पड़ेगा। जैसे इस फिगर में हम लोग देखते हैं कि ये दो bar है जो 36 mm से ऊपर के डायमीटर का है और ये दोनों का Lapping किया गया है। अगर इसको Lapping किया जाएगा तो इस पोर्शन में आपको एक्स्ट्रा स्पायरल bar प्रोवाइड करना पड़ेगा। column में bar का Lapping करने के लिए चार पांच बातों का हम लोग को ध्यान रखना है, जिसमें कि पहला है Lap length, कि अगर column के bar को Lapping कर रहे हैं तो उसमें कितना लैप प्रोवाइड करेंगे। तो उसमें Lap length निकालने के लिए हम लोग 50D का यूज करते हैं, जिसमें D जो है डायमीटर of bar है। इसमें एक और बात ध्यान रखना है कि अगर आप किसी दो डिफरेंट साइज के bar को Lapping करेंगे तो उसमें Lap length कैलकुलेशन करने के लिए जो आपका स्मॉलर डाया का bar है उसका यूज किया जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि हम लोग इसमें बॉटम bar 16 mm का प्रोवाइड कर रहे हैं और ऊपर जो है 12 mm के bar से लैप करना है, तो 60 mm bar को हम लोग D2 से डिनोट कर रहे हैं और 12 mm को D1 से। अगर इसमें हम लोग को Lap length निकालना हो, ये वाला डिस्टेंस अगर लेंथ निकालना हो, तो उसमें हम लोग जो फार्मूला यूज करेंगे उसमें स्मॉलर bar जो है D1 उसका वैल्यू पुट करेंगे, जैसे L बराबर 50 D1। और इसको देखिए जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं 600 mm आता है, तो इसका मतलब है कि इसमें जो Lap length प्रोवाइड किया जाएगा वो 600 mm का लेंथ प्रोवाइड किया जाएगा। दूसरा है कि Lapping zone. अगर हम column में दो bar का Lapping कर रहे हैं तो ये Lapping column के किस पोर्शन में किया जाए, इस बात का ध्यान रखें कि column के टॉप एल बाई फोर पोर्शन और bottom L by four portion में Lapping नहीं करना है। जैसे हम लोग इस फिगर में देखते हैं, ये आपका एक column है, तो ये एल बाई नीचे का जो एल बाई फोर पोर्शन में है आपको यहाँ Lapping नहीं करना है, और top L by four portion है यहाँ भी आपको Lapping नहीं करना है। तो Lapping करना कहाँ है, बीच का जो एल बाई टू पोर्शन है आपको इसमें Lapping करना है। मान लीजिए कि ये आपका column है और इसका क्लियर हाइट जो है एल है, तो क्लियर हाइट एल का मतलब है कि आपको स्लैब का बॉटम से बीम के टॉप के बीच में जो डिस्टेंस है वो एल है। अगर स्लैब के नीचे कोई बीम है तो फिर आपका एल जो होगा इस बीम के बॉटम सरफेस से लेके प्लिंथ बीम के टॉप सरफेस के बीच का डिस्टेंस होगा। मान लीजिए कि स्लैब के बॉटम से बीम के टॉप के बीच का जो क्लियर लेंथ है आपका 12 फीट का है, तो अगर आप इसको कैलकुलेशन करेंगे तो एल बाई फोर जो आता है वो तीन फीट आता है। इसके कहने का तात्पर्य है कि आपको बीम के टॉप सरफेस से तीन फीट हाइट और स्लैब के बॉटम सरफेस से तीन फीट नीचे के हाइट तक आपको Lapping प्रोवाइड नहीं करना है। और जो बीच का सिक्स फीट वाला पोर्शन है इसमें आपको Lapping प्रोवाइड करना है। column में सरिये का जो Lapping करने के समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जो Lapping करेंगे तो वो स्टेगर्ड होना चाहिए। कभी भी column में लगने वाले 50 परसेंट से ज़्यादा सरिये का Lapping एक लेवल में नहीं करना है आपको। स्टेगर्ड का मतलब क्या है, मान लीजिए कि आपके बीम में चार सरिया यूज किया गया है और ये बीम प्लिंथ बीम है, तो इसका हाइट जो है एक हाइट में आपको कभी भी Lapping नहीं करना है। तो इसमें Lapping कैसे करेंगे, तो डिफरेंट साइड में करेंगे। जैसे आप इसका अगर एच वन हाइट में कर रहे हैं तो इसका जो दूसरे का एच टू हाइट में कीजिए, यानी अगर इसको चार फीट में कर रहे हैं तो इसको पाँच फीट में करेंगे। फिर ऐसे ही स्टेगर्ड मैनर में दूसरे सरिये का भी करेंगे, लेकिन कभी भी एक लेवल में Lapping नहीं करना है, या एक column में 50 परसेंट से ज़्यादा सरिये का Lapping एक लेवल में नहीं होना चाहिए। column में सरिये का Lapping करते समय चौथा जो पॉइंट है कि आपको joggle length जो है सिक्स डी के बराबर होगा। joggle length का मतलब क्या है, तो इस फिगर में देखते हैं इसको। अगर सरिया को अब बेंड कर रहे हैं या जोगल कर रहे हैं तो ये वाला जहाँ जितना दूर बेंट पोर्शन है, जहाँ से बेंट स्टार्ट हुआ और जहाँ पर एंड हुआ, उसके बीच का जो पोर्शन है उसको हम लोग joggle length बोलते हैं। और ये जो है सिक्स डी के बराबर होता है, जिसमें डी क्या है, डायमीटर ऑफ बार। दूसरा जो बात इसमें ध्यान देना है कि आप जब भी बेंड करेंगे, जोगल करेंगे सरिये में, तो उसका जो स्लोप होना चाहिए, ये जो स्लोप है तो वो वन इन सिक्स से ज़्यादा स्टीपर नहीं होना चाहिए। वन इन सिक्स बोलने का मतलब है कि अगर आप इसका ये लंबाई अगर सिक्स एम एम है आपका, तो उसमें आपका बेंड जो है एक एम एम का देना है। ये अगर आपका सिक्स एम एम हुआ तो आपको ये जो पोर्शन जो है जितना आप बेंड किए हैं यहाँ पे वो एक एम एम होना चाहिए। column में Lapping के समय जो पांचवा बात का ध्यान देना है वो जोगल बार प्लेसिंग का है। मान लीजिए अगर आप जिस बार को बेंड कर रहे हैं उसका प्लेसिंग कैसे करेंगे, हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जो बार आप बेंड किए हैं या जोगल किए हैं उसका जोगल पोर्शन जो है बॉटम बार के इनवर्ड सरफेस की तरफ होना चाहिए। और ऐसा हम लोग यहाँ पे क्लियर कवर यूनिफॉर्म मिले उसके लिए करते हैं। अगर आप एक्सटीरियर सरफेस की तरफ से जोगल पोर्शन को प्लेस करेंगे तो क्या होगा कि मान लीजिए ये आपका जो column में क्लियर कवर 40 एम mm है और ये बाहर से अगर सरिया को आप प्लेस करेंगे तो ये मान लीजिए कि 12 एम mm का सरिया है तो ये 12 एम mm उसमें से माइनस हो जाएगा, तो आपका क्लियर कवर कितना बचेगा, 28 एम mm बचेगा। आपका ये जो यूनिफॉर्म कवर है 40 एम mm का, वो यहाँ पे नहीं मिल पाएगा। जब आप column में बार का Lapping करें तो ये सब बातों का ध्यान रखें कि आपको क्या नहीं करना है। तो आपको कभी भी column के लिए जो आप सरिया कटवाएंगे मिस्त्री से, वो बराबर लेंथ का नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? तो अगर आप बराबर लेंथ का लेंगे तो फिर आपका Lapping जो है एक ही लेवल में आ जाएगा और ये आपको नहीं करना है। दूसरा है कि कभी भी आपको Lapping column और बीम के जंक्शन पे नहीं देना है। इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे इसका लिंक प्रोवाइड किया गया है। Thank you.